नमस्कार दोस्तों, Bombay Super Hybrid सीड्स के क्यू के Result आ चुके हैं। और दोस्तों, ये जितनी भी अमाउंट आप देख पा रहे हो, ये सारी लैक्स में है। प्रीवियस ईयर का Result यहाँ पर मेंशन है, प्रीवियस क्वार्टर यहाँ पर, और इस क्यू का Result यहाँ पर मेंशन है। तो दोस्तों, अगर हम टोटल इनकम देखें कंपनी की, तो लास्ट टाइम कंपनी ने इक्कीस सौ नौ लाख कमाए थे, यानी कि इक्कीस करोड़, और उससे बढ़ के अभी ये तैंतीस करोड़ बयासी लाख, लगभग चौंतीस करोड़ तक हो चुकी है। तो इक्कीस से चौंतीस करोड़ तो एक बहुत बढ़िया जंप है। पर अगर प्रीवियस क्वार्टर के हिसाब से देखेंगे तो यहाँ पे हमें एक सौ सोलह करोड़ नज़र में आ रहा है दोस्तों। ये थोड़ा प्रिंट ऐसा ही है इसका पीडीएफ का। तो 116 करोड़ से सीधा 33 करोड़ तो बहुत बड़ा डाउनफॉल है क्वार्टरली वाइज। और अगर हम एक्सपेंस पे जाएँ, टोटल एक्सपेंस कंपनी के, तो 2013 लाख यानी कि 20 करोड़ एक्सपेंस है प्रीवियस ईयर, तो उससे ये बढ़ के अब 32 करोड़ तक हो चुके हैं। और प्रीवियस क्वार्टर में जिस हिसाब से रेवेन्यू भी ज़्यादा था, उस हिसाब से एक्सपेंस भी ज़्यादा है। 105 करोड़ के हमें एक्सपेंस देखने को मिल रहे हैं दोस्तों, 105 करोड़ एक्सपेंस। और अगर हम नीचे नेट प्रॉफिट देखें कंपनी का, तो नेट प्रॉफिट जो निकल के आ रहा है यहाँ पे आप देख सकते हो कि net profit for the period previous year सिर्फ 86 लाख था, उससे बढ़ के ये अब डेढ़ करोड़ तक हो चुका है। तो 1.5 सी आर हो चुका है 86 लाख से। और प्रीवियस क्वार्टर में देखेंगे तो ये 10 करोड़ निकल के आ रहा है दोस्तों। तो क्वार्टरली वाइज तो परफॉर्मेंस बहुत डाउन है कंपनी की, और ईयरली वाइज तो ठीक है। तो दोस्तों ये थे कंपनी के क्यू टू के Result. और ईपीएस भी देखें तो 0.08 से घट के ये अभी फ़िलहाल zero point one five year wise तो बढ़ चुका है, पर क्वार्टरली वाइज 1.01 से ये घट के 0.15 तक हो चुका है। तो दोस्तों अगर हम इसकी बैलेंस शीट पे थोड़ा ध्यान दें तो आज के दिन ये शेयर दो सौ बयालीस रुपये पे देखने को मिल रहा है हमें। और अगर इसकी मार्केट कैप देखें तो मार्केट कैप सिर्फ ढाई हज़ार करोड़ है, स्टॉक का पी वन ट्वेंटी टू है, तो थोड़ा ओवर वैल्यूड हो चुका है। और अगर हम इसकी बैलेंस शीट देखें नीचे तो 2015 से लेकर अभी तक 31 करोड़ से सेल्स बढ़ के लगभग 255 करोड़ तक हो चुके हैं, जो कि बहुत बढ़िया बात है। और नेट प्रॉफिट देखें तो जीरो जीरो फिर एक करोड़ एक करोड़ फिर दो तीन छः दस सत्रह इक्कीस। तो नेट प्रॉफिट तो हर साल इंक्रीज़ ही हो रहा है, किसी भी टाइम पे कंपनी का डिक्रीज़ नहीं हुआ। तो अभी तो फ़िलहाल ग्रोइंग मोड पे लग रही है कंपनी। और बैलेंस शीट में अगर रिजर्व्स देखें तो 46 करोड़ के रिजर्व्स हैं, बोरोइंग्स 53 है, ठीक ठाक है, ज़्यादा बोरोइंग्स भी नहीं है कंपनी पे। और अगर हम यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न अभी फ़िलहाल मौजूद नहीं है। और कैश फ्लो पे अगर हम ध्यान दें तो कैश अभी यहाँ पे कुछ नहीं है, नेगेटिव देखने को मिल रहा है हमें। तो दोस्तों ये थे कंपनी के क्यू टू के Result. और फिलहाल कंपनी ग्रोइंग मोड पे देखने को मिल रही है। और ईयर ऑन ईयर तो परफॉर्मेंस ठीक है कंपनी की, पर क्वार्टरली वाइज बहुत ज़्यादा डाउन है। तो कल के दिन इस शेयर पे आप नज़र बना के रखिए, इसमें शायद एक हल्की सी हमें गिरावट देखने को मिल सकती है, या फिर ईयर के हिसाब से अगर देखें तो परफॉर्मेंस ठीक है कंपनी की, तो शायद आपको थोड़ा गैप अप देखने को मिल जाए शेयर में। तो दोस्तों ऐसी और Result के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।